नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्रों के नुसार परिवार की सुखब समर्दी घर की लच्मी, यानि घर की इस्त्री पर निर्भर करती है वलके धार्मिक ग्रंतों के नुसार देपता भी अपनी अर्दांगनी को ही अपनी शक्ती मानते ही जिसका सबसे बड़ा उदारण है साचा शिपशंकर जो अपनी अर्दांगनी देवी पारवती के बिना अधूरे माने जाते ही पीदर्शकों हिंदु धर्म में इस्त्री को अन्पूरा लच्मी और बेभव लाने वाली मना जाता है ऐसे में महिलाओं के लिए हिंदु धर्म के नियमों का पालन करना जरूरी होता है अगर कोई महिला इन्यमों का पालन करे तो इसका परिवार आर्थिक इस्तिती पर मलब इन्यमों का पालन ना करे तो इसका परिवार आर्थिक इस्तिती पर बुरा प्रभाव पड़ता है ऐसे में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रही है कि साबन में महिलाओं को किस दिन बाल धूने चाहिए और किस दिन भूल कर बाल नहीं धूने चाहिए साथ ही किस दिन साबन में बाल काटने चाहिए और किस दिन नहीं आज के वीडियो में हम आपको विस्तार से यही जानकारी उपलद करवाने वाले हैं तो प्री दर्सकों बने रहना वीडियो के अंग तक जानकारी अच्छे लगी तो इसे लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे दोस्तों शास्त्रों के नुसार शुक्रवार के दिनबाल धोना बेहदी शुब माना गया है क्योंकि शुक्रवार का दिन माता लच्छमी का होता है इसलिए इस दिन महिलाएं अपने वालों को आवस्य सुच्छ करें इस दिन बाल धोने से धनकी देवी माल अच्छमी अतिप पाबरसाती है तो वहीं अगर आप किसी पुत्र की माता है या आपके पुत्र प्राप्ती की कामना है तो आप शुक्रवार के दिन अपने वाल अवश्य धोएं इतना ही नहीं शुक्रवार के दिन बाल कटवाना भी शुब माना जाता है दोस्तों आपको बता दें कुवारी कन्याओं को बुद्वार के दिन भूल कर भी बाल नहीं धोना चाहिए खास तोर पर जिन कन्याओं के छोटे भाई हूं उनको गलती से भी बुद्वार के दिन बाल धोने की गलती नहीं करनी चाहिए आईशा शास्त्रों में कहा गया है जो कन्याएं बुद्वार के दिन बाल दोती है उसके भाई को कश्टों का सामना करना पड़ता है इसलिए बुद्वार के दिन अपने बाल ना दोई दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि आज कल कोई भी शुप्तिवार या शुमूरत या तिति हो महिलाएं अपने बालों को कटवाने या धोने से पहले बिल्कुल भी नहीं सुझती लेकिन आपको बता दें जुतिशास्त्र और वास्तुशास्त्र के नुसार किसी भी शुमूरत या शुप्तिवार पर ना ही बाल धोने चाहिए और ना ही कटवाने चाहिए खास तर पर पूडिमा एकादसी और आमावस्या के दिन गलती से भी बाल नहीं धोना चाहिए आपको शुप्तिती से पहले ही ये सभी काम कर लेने चाहिए अगर आप किसी दिन का ब्रत रखती हैं तो उस दिन भूल कर भी बाल ना धोएं जैसे आपने सुम्बार का ब्रत रखा है तो उससे एक दिन पहले ही बाल दोकर शुद्ध हो जाएं लेकिन ब्रत वाले दिन बाल धोने की गलती बूल कर भी नहीं करना चाहिए अगर आपको किसी कारण बस ब्रत वाले दिन बाल धोने पर जाएं तो आप अपने बालों में कच्चा दूज लगाकर बाल धो सकते हैं दोस्तों इसके अलावा सुहागन महिलाओं को गुरुबार के दिन बाल नहीं दोना चाहिए ना सिर्फ महिलाओं को बलके पूरुसों को भी गुरुबार के दिन बाल नहीं दोना चाहिए आपने कई बार सुना होगा कि गुरुबार के दिन घर में पोच्छा नहीं लगाना चाहिए क्योंके बस्पत देपताओं के गुरु मने जाते हैं तो ऐसे में अगर आप गुरुबार के दिनबाल दोते हैं तो इससे घर की आरतिक इस्तिती पर बुराप्रभाँ पड़ता है और व्यक्तिको जीवन में आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है दोस्तों आपको बता दें शनिवार का दिन शनिदेब को समर्पित है ऐसे में इस दिन नाही बालों में तेल लगाएं और नाही अपने वालों को सुच करी ऐसा करने से सनी की कुदिष्टी हमेशा आप पर बनी रहती है आईए दोस्तों वीडियों में जान लेते हैं कि कौन से दिन महिलाओं को भूल कर भी बाल नहीं कटवाना चाहिए आईए ये भी जान लेते हैं दोस्तों शास्त्रों के नुसार साबन में बाल नहीं काटना चाहिए यहाँ एक धार्मिक मानिता है जिसका पालन वरसों से किया जा रहा है किसी भी मानिता की शुरुआत काल परसंग और इस्तितियों को देख कर की जाती है इस संबन्द में भी कुछ ऐसा ही है जिसके नुसार पहले के समय में प्रयाप्त प्रकास विवस्ता सुरचित उकरण और कोशल का आभाव था जिससे बाल कटवाते समय चोट लगने या घाव होने का खत्रा रहता था साबन के महीने में इस चोट या घाव में संक्रमन और मबाद हो सकता है साबन बारिश का समय होता है इस समय किसी कट या घाव के करन तोचा में संक्रमन हो सकता है एही वज़े कि साबन में बाल कटने से मना किया जाता है तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि महिलाओं को कौन से दिन बाल नहीं दोना चाहिए साथ ही ये भी बता कि साबंद के महिने में बाल क्यों नहीं कटमोना चाहिए आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद